नमस्टकार न्यूस्ट्रेंडीनाइन इंडिया में आपका स्वागत है मेडिम्पल सोनी और आगे नजर डालते हैं अब तक की ताज़ा ख़बरों पर इन दोर में करीब 6 मा पूर्फोई कबाडी की हत्या के मामले में गवाहों को आरोपी जान से माने की धमकी दे रहे हैं इसको लेकर गवापक्ष ने पत्रकार वारता करते हुए पत्रकारों को आप बीती बताई 18 जून 2018 को आजाद नगर में कबाड का धंदा करने वाले शेक सतार की हत्या कर दी गई थी शेक सतार की हत्या उसके घर के पास में ही रहने वाले अलीम सेक ने की थी इस मामले में एक आरोपी अभी जमानत पर रिहा है और अब हत्या के गवा से एक सित्तार के बेटे सलमान को डरा धमका रहे हैं आरोपी पक्ष के लोग सलमान को डरा कर गवाही अपने पक्ष में देने के लिए दबाव बना रहे हैं सल्मान ने पत्रकार वारता के माध्यम से नयाय और अपनी मदद की गुहार लगाई है ब्यूरो रिपोर्ट निउस 29 इंडिया पर दोनों प्रक्षों में राजय नामा हुआ ठाने पर मर्टक के बीबी पहुंची और आरूपी की वालडा भी थी माँ भी थी वहां पर अभी क्या हो रहा है आप तो कौन दमका रहा है अभी यह समझा रहा है साथ कि सूपिया खान द्वारा बदमासों को बेजा जाता है मूँबान कराते हैं दमकिया देते हैं घर पर आकर और अब तो यह स्थिति है कि आरूपी की दोनों बीबिया अलीम की और नदीम की अभी एक दिन पहले कॉंग्रेस के नव निर्वाचित कॉंग्रेस विधायक संजर शुकला भाचपा के पुर विधायक सुदर्शन गुपता से मिलने उनके महेश नगर स्थित निवास पर पहुचे थे इस दोरान सुदर्शन गुपता ने भाचपा के वरिस्ट नेता विष्णु प्रसाश शुकला से मिलकर गलत फहमी को दूर करने की बात कही थी अपना वादा निभाते हुए सुदर्शन गुपता बान गंगा स्थित बड़े भाईया के निवास पर पहुचे उन्हें संजर शुकला की जीत की मिठाई खिलाई और उनसे चर्चा करते हुए गिले शिक्वे दूर करने की बात कही उलेखनी है कि चुनाव के दोरान गुपता ने बड़े भाईया पर जमकर आरोप प्रत्यरोप किये थे जिसके बाद विबात की स्थिती बन गई थी यूरो रिपोर्ट न्यूस 29 इंडिया भोजन पानी की तलास में तीन बच्चों सहित मादा भालू अतिरिक्त जीला नियाधीस के आवाश में दाखिल हो गई घटना कॉंकेर थाना शेत्र के अफसर कॉलोनी की है भालू की इस हरकत के बाद बड़ा हरकम मच गया देर रात को जंगली भालू का दल न्यायधीस के घर पहुचा घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस और वनविभाग भी मौके पर पहुच गए इन दिनों रिहायसी इलाकों में भालू के आने की घटनाएं बढ़ रही है भालू के घुज आने और जानलेवा हमले की भी घटनाएं दिन बर दिन बढ़ रही है इतने बड़े मामले हो जाने के बाद भी जंगली भालियों को आबादी इलाके गुसने से वन विभाग नहीं रोक पा रहे हैं कांकेड से राजेंद्र वाचपई की रिपोर्ट पश्चिम उडिसा में उच्छ नयायाले के स्थाई बेंच के स्थापना के लिए पिछले कई दिनों से हरताल की जा रही है हरताल को आज 106 दिन पूरे हो चुके हैं इसके बावजूत सरकार का इस ओर ध्यान नहीं देने से पश्चिम उडिसावासी के मन में ठेस पहुच रही है केंद्री क्रियान उडिसा के वकील समाज रीले भूख हरताल कर रहे हैं केंद्री क्रियानुस्थान कमीटी ने चितावनी दी है कि अगर सरकार ने उच्छ नियायाले का स्थाई बेंच के स्थापना पर ध्यान नहीं दिया तो भविश में आंदोलन को और अधिक उग्र किया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, नियूस 29, इंडिया। राजकी ये बाली का इंटर कॉलिज से लेकर पुलिस लाइन होते हुए रिकाब गंच तक बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, कारिक्रम के तहट जागरुपता रेली निकाली गई। इस जागरुपता रेली को निकालने का उद्दिश, लड़कियों को सुरक्षा और उनके अधिकारों के प्रती समाज को जागरुप करना है। भारत सरकार की यह योजना समाज की मानसिक्ता को बदलने का एक सरहानी कदम है। अब तक की खबरों में बस इतना ही। लगातार खबरों के लिए देखते रहे है निउस 29 इंडिया एक देश सारे प्रदेश।